हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे बिल्कुल ऑयल फ्री दही बड़े। बिल्कुल भी मतलब एक बूंद भी तेल हम इसमें नहीं डालेंगे और ये दही बड़े जो बनेंगे एकदम सॉफ्ट मुलायम बोल सकते हैं, एकदम फ्लफ़ी बन के और तैयार होंगे। और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, जो तेल अवॉइड करता है उसके लिए तो ये recipe बहुत ही परफेक्ट होने वाली है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं ये मूंग दाल और उड़द का दाल मैंने लिया था आधा आधा कप, जिसको मैंने पीस लिया है और दो घंटे पहले भिगा लिया था। उसके बाद से मैंने इसको देखिए पीस लिया है, इसमें अदरक और दो हरी मिर्च और नमक डाल के अच्छे से इसका एकदम फाइन पेस्ट तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने एक इडली मेकर लिया है, देख सकते हैं आप इसे कटोरी या प्लेट में भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो इसमें हमने तेल लगा लिया है, अगर आप नहीं लगाएँगे तो भी ये ईज़िली निकल जाते हैं। तो यहाँ पे एक एक चम्मच या दो दो चम्मच जितने बड़े आपको दही भल्ले रखने हैं, बहुत ज़्यादा नहीं भरना है। मैंने इसमें कुछ ज़्यादा ही भर दिया है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं भरना है, थोड़ा कम ही भरें तभी ये फूल के और ऊपर आएँगे। और ये हम स्टीम में पकाएँगे फ्रेंड्स, काफ़ी टेस्टी बनते हैं, लेकिन जो फ्राई करके बनते हैं उनसे थोड़ा सा अलग लगता है उसका टेस्ट, उसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन ये हम बिना तेल का बना रहे हैं तो आप सोच सकते हैं। मैं आपसे झूठ नहीं कहूँगी, लेकिन ये दही बड़े जैसा टेस्ट तो आएगा, लेकिन जो फ्राई करके बनाते हैं उसके टेस्ट जैसा नहीं लगेगा। तो इसमें देखिए मैंने सारे में डाल लिया है। और यहाँ पे मैंने पहले ही पानी को गर्म करने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पे हम अपने ये जो हमने दही भल्लों को इसमें रख देंगे और पंद्रह मिनट इसे हम पकाएँगे और इसका ढक्कन लगा देते हैं। और फ्रेंड्स पंद्रह मिनट हो चुके हैं तो ढक्कन हटा के देख लेते हैं। वाह, देखिए कितने अच्छे से फूल से गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं इसमें से और ये हल्का ठंडा हो जाएगा। उसके बाद से हम इसमें से बड़ों को निकालेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने यहाँ पर रख दिया है और पाँच मिनट बाद हम आपको दिखाते हैं। और प्रत्यांश जो कि बहुत ही ज़्यादा शैतानी कर रहे हैं, बार बार हमको आके डिस्टर्ब कर रहे हैं, जी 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 कर रहे हैं। और देखिए पाँच मिनट बाद ये ईज़िली कैसे निकल जा रहे हैं। तो देख सकते हैं बहुत आराम से निकल जाएँगे। तो चाकू के जो पिछला हिस्सा होता है उससे आप निकालें, नहीं तो ये कटने का चांस भी रहता है क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट होते हैं। और ये देखिए जो हमारे दही भल्ले हैं, सॉरी बड़े हैं, काफ़ी सॉफ्ट स्पंजी बन के और तैयार हो चुके हैं। तो हम इसे एक प्लेट में रख लेते हैं और ये हमारे बिना तेल के बड़े बन के बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो ये देख सकते हैं हमने एक प्लेट में चार बड़े रख लिए हैं बिना तेल का बड़े। ये टेस्टी भी हैं, साथ में इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही दही में चीनी को फेंट लिया था और ये देख सकते हैं ये गाय का दही है तो काफ़ी आपको पतला दिख रहा होगा।
तो आपके पास जो अच्छी क्वालिटी की दही हो उसे आप यूज़ करें। मेरे पास यही था तो मैंने यही यूज़ किया है फ्रेंड्स। तो दही हम डाल लेंगे अच्छे से और उसके बाद से इस पर हल्का सा काला नमक डाल देंगे। उसके बाद से भुने हुए जीरे का पाउडर डाल देंगे और साथ में यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर भी डाल देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे हरी चटनी भी आप डाल सकते हैं, इमली का चटनी है तो वो भी आप इस पर डाल सकते हैं, अनार के दाने डाल सकते हैं, धनिया के पत्ती बारीक कटे हुए डाल सकते हैं, जैसे आप चाहें वैसे आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये हमारे बिना एक बूंद तेल के दही भल्ले बन के बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो इसे मैं आपको कट करके भी दिखा रही हूँ, देख सकते हैं कितने सॉफ्ट हमारे ये दही भल्ले बन के तैयार हुए हैं। फ्रेंड्स, तो वीडियो मेरी कैसी लगी?
अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.